नमस्कार दोस्तों, samvad mithila में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। हाजिर हैं हम मिथिला की एक और पॉजिटिव खबर लेकर। तो वीडियो में हमारे साथ आखिर तक बने रहिएगा, स्किप करके कहीं मत जाइएगा। दोस्तों आज का ये वीडियो बेहद खास है क्योंकि हम आपको लेकर चल रहे हैं दरभंगा के निर्माणाधीन तारामंडल में। दोस्तों हमारे कई सब्सक्राइबर बहुत दिनों से कमेंट और ईमेल के माध्यम से दरभंगा तारामंडल की लेटेस्ट जानकारी देने की डिमांड कर रहे थे। तो आप सब्सक्राइबर की इच्छा का सम्मान करते हुए हम आपको लेकर आए हैं दरभंगा के तारामंडल में। तो दोस्तों हमारा आपसे आग्रह है कि अब तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि हमारे सभी नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल सकें। दोस्तों इस तारामंडल के निर्माण का कार्य अब आखिरी चरण में है। तो कौन-कौन सी चीज़ें यहाँ पे हो रही हैं, क्या है खास और उत्तर बिहार के लोगों को ये सौगात कब तक मिल पाएगी, सब कुछ इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। दोस्तों तीन एकड़ रकबे में फैले दरभंगा तारामंडल का निर्माण बिहार सरकार का विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग करा रहा है। इसके निर्माण की कुल लागत तिहत्तर करोड़ तिहत्तर लाख साठ हजार तीन सौ इकतीस रुपये आई है। इसका काम दिसंबर दो हज़ार उन्नीस में शुरू हुआ था और दो हज़ार इक्कीस तक इसे पूरा कर लिया जाना था, लेकिन कोरोना महामारी की स्थिति की वजह से इसके काम में काफ़ी विलंब हुआ। लेकिन दोस्तों बेहद खुशी की बात है कि अब इसका निर्माण कार्य करीब करीब पूरा हो चुका है। तो दोस्तों आइए सबसे पहले हम आपको तारामंडल के भीतरी संरचना की ओर लेकर चलते हैं और दिखाते हैं कि क्या-क्या चीज़ें यहाँ खास होगी और क्या आपके लिए तैयार किया जा रहा है। दोस्तों यही है दरभंगा तारामंडल परिसर का वो खास हिस्सा जहां बैठकर आप तारों की दुनिया की सैर करेंगे और रोमांच का अनुभव करेंगे। दोस्तों गुंबद के भीतर अब पर्दे वगैरह लगाए जा चुके हैं और ये करीब-करीब तैयार है।
दोस्तों, जिन मशीनों के माध्यम से तारामंडल में शो का प्रसारण किया जाएगा वो मशीनें भी अब लगकर तैयार हो चुकी हैं। ये देखिए, हम आपको उन सेंट्रलाइज्ड मशीनों की तस्वीर दिखा रहे हैं जिनसे darbhanga taramandal में प्रसारण का काम किया जाएगा। दोस्तों, यहाँ हम आपको ये भी बता दें कि darbhanga taramandal का निर्माण दो चरणों में पूरा होगा। पहले चरण में तारामंडल चालू हो जाएगा और दूसरे चरण में इस परिसर में विज्ञान और तकनीक की कई नई चीजें शुरू होंगी। और दोस्तों, ये देखिए, हम आपको लेकर आ गए हैं अब darbhanga taramandal के सबसे ऊपरी हिस्से में, और इस हिस्से को बेहद खास ढंग से आपके लिए सजाया जाएगा। इस पूरे ऊपरी हिस्से को एक पार्क के रूप में विकसित किया जाएगा। यहाँ फूल पत्तियाँ लगी होंगी। यहाँ आप बैठकर प्रकृति की गोद में दरभंगा शहर का नज़ारा देख सकते हैं। दोस्तों, इस पार्क को तैयार करने के लिए विदेशों से फूल पत्तियां मंगाई जा रही हैं और अब ये पहुंचने ही वाली हैं। दोस्तों, जैसा कि हमने आपको बताया कि darbhanga taramandal का काम अब आखिरी चरण में है, तो अब हम आपको ये भी बता दें कि तीस अक्टूबर तक ये जो कंपनी इसका निर्माण कार्य करा रही है वो इसे बनाकर सरकार को सौंप देगी और उसके कुछ ही दिनों के भीतर इसको चालू कर दिया जाएगा। तो चलिए अब हम आपको सुनवाते हैं कि darbhanga taramandal किस तकनीक पर बनाया जा रहा है और यहाँ का काम कितना पूरा हो चुका है। यहाँ जो इंजीनियर काम कर रहे हैं उन्हीं की जुबानी सुनिए।
ये तारामंडल प्रोजेक्ट तिहत्तर करोड़ तिहत्तर लाख की लागत से फेज वन का कार्य किया जा रहा है। इसमें फेज वन का कार्य पूरा होने पर फेज टू का कार्य अलग से कराया जाएगा। फेज वन में इसमें बेसिक इक्विपमेंट्स लगा करके इसे सुचारू रूप से चालू कर देना है और फेज टू में इसको आधुनिक रूप से सौर ऊर्जा तथा अन्य विकास के कार्यों में लगाया जाएगा। मैं इसके बारे में बताना चाहूँगा कि तारामंडल ये उत्तर बिहार में पहला है और बिहार का दूसरा है। ये उत्तर बिहार के लिए एक सौगात के रूप में साबित होगा। यह दुनिया का अत्याधुनिक तकनीक से बनाया जा रहा है। इसमें कई ऐसे चीज़ लगाए जा रहे हैं जो इंडिया में पहली बार हो रहा है, रोजगार के रूप में तथा विद्यार्थियों को एक ज्ञान के विज्ञान के प्रति रुचि जगाने के रूप में।
खगोल शास्त्र के जो शोध होते हैं वो भी।
हाँ, खगोल शास्त्र के शोध के बारे में भी इसे बताया जा रहा है तथा हमारे इस पूरे वर्ल्ड वर्ल्ड का जो अर्थ में हमारा क्या लोकेशन है वो live लोकेशन इस प्लानिटोरियम बताया जाएगा। साथ ही ये three D four K resolution बहुत ही आधुनिक प्रोजेक्टर्स के माध्यम से इसको दिखाया जाएगा। तो मैं मानता हूँ कि ये बिहार के लिए बहुत ही अच्छा रूप प्रोजेक्ट है।
क्षमता क्या होगी सर इसकी?
इसमें तीन मेजर पार्ट्स में बनाया गया है। एक ओरिएंटेशन हॉल है जो पचास क्षमता में है, पचास व्यक्ति की क्षमता से। ऑडिटोरियम है जिसमें तीन सौ क्षमता है और प्लानिटोरियम जो कि आप गुंबद वहाँ देख रहे हैं इसमें डेढ़ सौ लोगों की बैठने की क्षमता होगी और थ्री डी में इसका प्रोजेक्शन होगा। हाँ, और इसका लैंडस्केप में जो भी हम लोग छत पे जब आप कंटिन्यूटी में चल देंगे देखेंगे ये पूरा का पूरा रूफ पे गार्डन है और इसमें साइंस पार्क भी ऊपर छत पे प्रपोज है। कैफेटेरिया का प्रावधान है जहाँ पर खाने पीने की सुविधाएं उपलब्ध रहेंगी तमाम फैसिलिटियाँ इसमें दी जा रही हैं।
कब तक ये बना के दे पाएंगे?
आ, हम लोगों को आ, फेज वन का काम अक्टूबर तक लगभग ख़त्म होने की हमारी उम्मीद है।
गया
यहाँ लगा दिया गया है, वहाँ प्रोजेक्टर का काम चल रहा है, फ्रेमिंग हो गया है और जिंक क्लेडिंग हो ही रहा है,
मशीनें वगैरह।
मशीन वगैरह लग रहा है।
कुल कितने गेट बनाए गए हैं सर?
तीन गेट बनाए गए हैं, पूरब साइड में है, एक मस्जिद से उत्तर साइड में है, दो दक्षिण साइड में है। बीच वाले गेट से एंट्री होगा, जो कैफेटेरिया में टिकट काउंटर होगा, यहीं से प्रवेश करेंगे। इसके अंदर एक लिफ्ट बनाया गया है जो ओटिस कंपनी का लगना है, जिसमें चारों साइड से ग्लास रहेगा, वो भी अत्याधुनिक और उत्तर बिहार में पहला होगा।
मतलब जो लोग सीढ़ी से नहीं जा पाएंगे।
हाँ हाँ, वो लिफ्ट से जाएंगे। बहुत खुशी की बात है, मिथिलांचल का गौरव है, ये पूरे बिहार का गौरव है। पटना में बहुत पुराना है, उससे अत्याधुनिक तकनीक से बना है, उससे बड़ा बना है।
दोस्तों, हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिथिला की ऐसी ही पॉजिटिव खबरें देखने के लिए हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करें। हमारे फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पेज को फॉलो करें और यूट्यूब पर हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।